नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the knowledge plaza में। उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, ये हमारा जो है इतने टाइम क्या होता है, तो इतने टाइम आपकी जो है कैप्सूल क्लास चलाई जाती है। कैप्सूल क्लास का मतलब ही आपका क्या है, कैप्सूल का मतलब ही आप क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा जो ज़रूरी आपके लिए होता है वो ही यहाँ पे उसका नाम रख दिए हम। तो इसमें जो आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम तीस क्वेश्चन कराते हैं डेली, ठीक है। पाँच पाँच क्वेश्चन हमारे एक सब्जेक्ट के आपके रखते हैं, जैसे कि आपके पेपर में पूछे जाते हैं ना, जैसे बीस क्वेश्चन आपके जीएस के आते हैं, जीएस के पाँच क्वेश्चन इसमें रखे जाते हैं, फिजिक्स के पाँच क्वेश्चन रखे जाते हैं, केमिस्ट्री के पाँच क्वेश्चन रखे जाते हैं और बॉटनी जूलॉजी के पाँच पाँच क्वेश्चन रखे जाते हैं और पाँच क्वेश्चन जो आपके बचे वो एग्रीकल्चर के रखे जाते हैं, ठीक है। तो आज जो पहली बार ये क्लास देख रहे हैं और पहली बार अगर क्लास में आए हैं तो वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर देंगे, जिससे कि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएं, ठीक है। तो चलिए अब क्लास में चलते हैं। उससे पहले आप लोगों को ये तो पता होगा, ये हमारा सुपर ट्वेंटी बैच जो है वो एक जुलाई से चालू हुआ था और इसकी सारी क्लासेस जो है वो आपकी कहाँ पे मिलेंगी, तो सुपर ट्वेंटी एक प्लेलिस्ट बनी होगी super twenty by knowledge plaza करके, तो उसमें आपकी ये सारी क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है। और इससे पहले Model Paper वगैरह भी हम लोग कराए हैं, तो आप लोग वो भी देख दे सकते हैं और देख सकते हैं वहाँ से कि आपके कितने पेपर जो है, कितने नंबर आपके आ रहे हैं, कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे आज। जो शुरुआत के पांच क्वेश्चन होते हैं वो किसके होते हैं, तो आपके जो है जीएस के होते हैं, ठीक है। जीएस के आपको पता है ना बीस क्वेश्चन आते हैं, और ये बीस क्वेश्चन जो है वो बायो के भी और मतलब पीसीबी, पीसीएम और पीएजी तीनों ग्रुप के लिए सेम रहते हैं। तो कुछ लोग पी पीएजी जो पीसीएम और पीसीबी ग्रुप के जो जुड़े हुए हैं और कुछ लोग एक दो दिन में मतलब आजकल में जो जुड़े हुए हैं वो जीएस के क्वेश्चन मांग रहे थे, तो जीएस के क्वेश्चन हम लोग इकट्ठे ही यहाँ पे कराते हैं, ठीक है। मतलब अलग क्वेश्चन अभी नहीं कराए हैं हम लोग। जो है हर एक क्लास में आपको जीएस के पाँच से दस या फिर पंद्रह से बीस क्वेश्चन, जो शुरुआत हमने सुपर ट्वेंटी वाली क्लासेस चलाई थी उसमें बीस क्वेश्चन के लगभग भी आपको मिल जाएंगे, तो आप लोग वहाँ से देख करके और अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। सुपर ट्वेंटी वाली जो हमारी क्लासेस पड़ी हुई हैं और भी बहुत सारी आप लोग चैनल चेक करेंगे तो वहाँ पे जीएस की क्लासेस बहुत सारी आपको मिल जाएंगी, वहाँ से आप लोग उनको देख करके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। कल एक स्टूडेंट थे गगन यादव नाम से, तो वो बोल रहे थे कि आपने जो है आप गलत पढ़ा देते हैं, एक क्वेश्चन बता रहे थे कि वो हमने गलत बताया है, तो वहाँ पे जो क्वेश्चन था वो हम आज आपको यहाँ पे बता देंगे, जिससे कि आप लोग भी वहाँ पे देख सकें कि गलत था या सही था, ठीक है। जो चंद्र ग्रहण था ये वाला क्वेश्चन था कल दूसरा नंबर, ठीक है।
चंद्र ग्रहण जो है वो कब लगता है, तो इसमें स्थिति दे रखी थी। तो हमने आपको क्या बताया था, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में, जब सूर्य और जब चंद्र ग्रहण कब लगता है, जब सूर्य और आपके चंद्रमा के बीच में क्या आ जाए, पृथ्वी आ जाए, ये हमने आपको बताया था, ठीक है। जब सूर्य और आपका जो चंद्रमा है इसके बीच में क्या आ जाए, तो पृथ्वी आ जाए, ये ऑप्शन सही था वहाँ पे। मतलब क्वेश्चन ऐसा बिल्कुल एक आता है आपसे, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में से एक क्वेश्चन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आना श्योर है। तो आप लोग इससे जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो यहाँ पे बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं रहेंगे आप लोग। चार पांच क्वेश्चन, छः क्वेश्चन इससे बनते हैं, तो छः क्वेश्चन जो हैं वो कैसे बन सकते हैं वो हम यहाँ पे आपको लिखा दे रहे हैं। तो सबसे पहले आप लोग नोट कर लीजिए, चंद्र ग्रहण लगता है, चंद्र ग्रहण लगने की स्थिति, ठीक है, चंद्र ग्रहण लगने की स्थिति, ठीक है। उसके बाद हम सूर्य ग्रहण की बता देंगे। तो चंद्र ग्रहण लगने की स्थिति क्या हो जाएगी वो आप लोग नोट कर लेंगे, ठीक है। सबसे जो है इधर क्या रहेगा, सूर्य, ठीक है, और बीच में क्या आ जाएगा, बीच में पृथ्वी आ जाएगी, ठीक है, बीच में पृथ्वी आ जाएगी, तभी तो चंद्रमा पर ग्रहण लग जाएगा ना। ये बात आप लोग समझते नहीं हैं। आप लोग जब कहीं पे और भी आप लोग पढ़े होंगे तो वहाँ पे गलत पढ़ लिए होंगे, ठीक है। जो कल कमेंट कर रहे थे तो वो कहीं और आप जब पढ़े होंगे तो शायद वहाँ पे आप लोग गलत पढ़ लिए हों, इसलिए जो है वो बिल्कुल सही है ये। और जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में क्या आ जाए, पृथ्वी आ जाए, ठीक है, तब हम लोग क्या कहेंगे कि ये कौन सा ग्रहण लगेगा, तो ये चंद्र ग्रहण लगेगा। एक चंद्र ग्रहण से ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि चंद्र ग्रहण कब लगता है, तो ये लगता है पूर्णिमा की रात को, ठीक है, पूर्णिमा की रात को, दिन में नहीं लगेगा, ठीक है, क्योंकि एक बार पूछा गया था तो उसमें ऑप्शन था पूर्णिमा की रात को, पूर्णिमा के दिन को, अमावस्या की रात को, या फिर अमावस्या के दिन को। तो इसमें दो क्वेश्चन आपके बन गए सूर्य ग्रहण में, मतलब चंद्र ग्रहण में। चंद्र ग्रहण बनने की स्थिति क्या होगी, तो चंद्र ग्रहण बनने की स्थिति ये हो जाएगी सूर्य और चंद्रमा के बीच में जब पृथ्वी आ जाए तो वो चंद्र ग्रहण हो जाता है, ठीक है। कब लगता है, तो पूर्णिमा की रात में ये लगता है। अब ऐसे ही सूर्य ग्रहण की बात कर लेते हैं, तो सूर्य ग्रहण कब लगता है आप लोग नोट कर लेंगे, जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में क्या आ जाएगा, पृथ्वी और सूर्य के बीच में, पृथ्वी और सूर्य के बीच में क्या आ जाएगा आपका, जब अर्थ आ जाएगी, मतलब आपका अर्थ मतलब पृथ्वी और पृथ्वी और सूर्य के बीच में आपका चंद्रमा आ जाएगा, ठीक है, पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाएगा। ये तीन ही चीज़ें तो रहती हैं ना। तो आपसे पूछ लिया जाए चंद्र ग्रहण कब लगेगा, तो वो पीछे आप लोग लिख चुके हैं। आपसे पूछ लिया जाए सूर्य ग्रहण कब लगेगा, तो ये आप लोग लिख लें, जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में या फिर सूर्य और पृथ्वी के बीच में, ये आगे लिख दो या पीछे लिख दो कोई बात नहीं है, ठीक है, बात एक ही है। पृथ्वी आगे लिख दो या सूर्य आगे लिख दो, एक ही बात है, लेकिन बीच वाली बात आपको याद रखनी पड़ेगी। बीच में क्या आ जाएगा, यहाँ पे चंद्रमा आ जाएगा, ठीक है। जब चंद्रमा बीच में आ जाएगा तो प्रकाश जो है वो सीधा पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता, इसलिए वहाँ पे सूर्य ग्रहण लग जाता है, ठीक है। तो सूर्य ग्रहण कब लगता है, तो ये अमावस्या के दिन में लगता है, ठीक है, अमावस्या के दिन में लगता है। चलिए यहाँ पे बात आपकी क्लियर हो गई होगी। अब चलते हैं आज की क्लास में, पहला क्वेश्चन देख लेंगे। दो देशांतर के बीच सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होती है?
दो देशांतर के बीच सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होती है? तो सर्वाधिक दूरी आपकी कहाँ पे हो जाएगी? दस सेकंड केवल आपके लिए मिलते हैं, तो दस सेकंड में आप लोग आंसर दे दिया करें। जो दो देशांतर के बीच सर्वाधिक दूरी भूमध्य रेखा पर होगी, आपको पता होगा ना, ये जीरो डिग्री जो होती है वो भूमध्य रेखा होती है, ठीक है। अब ऊपर हम लोग बढ़ते चलेंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आपका नॉर्थ पोल, ठीक है, मतलब उत्तरी ध्रुव। इधर क्या हो जाएगा, दक्षिणी ध्रुव, साउथ पोल। तो हम ऊपर जैसे ही बढ़ते जाएंगे या नीचे बढ़ते जाएंगे तो ये रेखा जो है इनकी लंबाई कम होती जाएगी, लेकिन सबसे ज़्यादा जो होगी वो बीच में होगी और बीच में यहाँ पे जीरो डिग्री होती है। जीरो डिग्री को हम लोग भूमध्य रेखा बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, इसकी जो है पीडीएफ आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है और सब लोग वहाँ से डाउनलोड कर लिया करें। उसका टाइम अभी हम आपको बता देंगे। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या कहते हैं? ट्वेंटी थ्री हाफ डिग्री इसका जो अक्षांश को हम लोग क्या बोलते हैं, तो लॉन्गिट्यूड बोलते हैं, ठीक है। जो अक्षांश होते हैं इसको, जो ये लेटी हुई लाइनें होती हैं, ठीक है, लेटी हुई जो लाइनें होती हैं इसको हम लोग लैटिट्यूड बोलते हैं, ठीक है, लैटिट्यूड इंग्लिश मीडियम वाले सुन लेंगे। तो आपका साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी जो अक्षांश होता है या फिर नॉर्थ लैटिट्यूड जो होता है, लैटिट्यूडनल लाइन, इसको क्या कहते हैं? तो इसको यहाँ पे एक फिगर बना ले, वहाँ से सब क्लियर हो जाएगा। जैसे ये है, ठीक है, यहाँ से क्या है, ये जीरो डिग्री है, ठीक है, जीरो डिग्री, इसको हम लोग क्या बोल दिए, भूमध्य रेखा। अब यहाँ पे उत्तर में ये नॉर्थ पोल है ना, यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है, तो अब इसके यहाँ पे उत्तर में, ठीक है, मतलब साढ़े तेईस डिग्री ये उत्तरी अक्षांश है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कर्क रेखा बोलते हैं। नोट कर लीजिए आप लोग, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसको इंग्लिश वाले लिख लेंगे। तो कर्क रेखा कहाँ पे पड़ती है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर क्या पड़ता है, तो कर्क रेखा वहाँ पे पड़ जा-, पड़ जाती है, ठीक है। और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पे क्या पड़ता है, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पे क्या पड़ता है, तो वहाँ पे मकर रेखा आपकी हो जाएगी, ठीक है, मकर रेखा आपकी हो जाएगी, ठीक है। और विषुवत वृत्त जो है वो आपका, और आर्क आर्कबेट जो आर्कटिक वृत्त है, ये हम आपको आगे बताएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, इसका आंसर क्या हो गया, कर्क रेखा हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, आई आई पी आर कहाँ पर स्थित है, Indian Institute of Pulse Research, तो ये आपकी हो जाएगी कानपुर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, इसमें जो है आपके तीस क्वेश्चन और टाइम जो है आपका पंद्रह मिनट, मतलब एक क्वेश्चन का टाइम, एक पेपर का टाइम पंद्रह से बीस मिनट क्यों रखा गया है, तो ये इसीलिए रखा गया है क्योंकि अब आपका पेपर तो बहुत ज़्यादा समय है नहीं उसमें, आज आपकी बाईस तारीख हो गई, तो पंद्रह दिन तो आपको रिवीजन करने के लिए होते हैं, तो आप लोग रिवीजन अब ज़्यादा से ज़्यादा करें, जितना आपने जहाँ कहीं से पढ़ा है वहाँ से आप लोग उसको रिवीजन करते रहें, इसलिए आपकी क्लास का टाइम जो है वो कम कर दिए हैं। तो आप लोग अब ज़्यादा इधर उधर नहीं भटकेंगे, जितना अभी तक आपने पढ़ लिया है वो आप लोग अब बार बार उसको रिवीजन करेंगे तो उस आपकी रैंक जो है वो अच्छी हो जाएगी, ठीक है।
आपको क्लास में जो है वो पंद्रह से बीस मिनट ही तो डेली बुलाते हैं, और जब 200 क्वेश्चन का पेपर कराते हैं तो दो घंटे आपको वहाँ पे रुकना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि आपके पेपर का टाइम जो है वो तीन घंटे होता है। तो वहाँ पे 200 क्वेश्चन का पूरा हम लोग पेपर ही सॉल्व कराते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे, भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? तो वर्तमान उपराष्ट्रपति आपके एम वेंकैया नायडू हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो वर्तमान गवर्नर कौन है यहाँ पे? शक्तिकांत दास हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, अब फिजिक्स के क्वेश्चन है, निम्न में कौन कोणीय वेग की विमा है? तो कोणीय वेग की यहाँ पे विमा कौन सी है? यहाँ पे कोणीय वेग की विमा आपकी हो जाएगी टी माइनस वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, ये सभी क्वेश्चन जो है वो ज़्यादातर क्वेश्चन हम आपके सुपर ट्वेंटी बैच में कवर करा चुके हैं, इसलिए जो है आपको यहाँ पे समझाया नहीं जा रहा है, यहाँ पे केवल प्रैक्टिस की करवाई जा रही है और आपको पीडीएफ जो है मिल जाएगा, तो आप लोग इनको हर एक क्वेश्चन को याद कर लेंगे, जिससे कि आपकी रैंक जो है वो थोड़ी बहुत और अच्छी हो सके। निम्न में कौन संवेग परिवर्तन की दर के बराबर है? संवेग परिवर्तन की दर जो है वो बल के बराबर होती है, और केवल संवेग परिवर्तन पूछा जाए तब वो आवेग के बराबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, ध्वनि की चाल निर्वात में कितनी होती है? तो ध्वनि की चाल निर्वात में आपकी जीरो हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, और ये जितनी भी चाल दे रखी हैं तीन सौ बत्तीस, ये हम बताए आपको, ठीक है, तो ये आप लोग याद कर लिए होंगे। प्रकाश की चाल किस में अधिकतम होती है? प्रकाश की चाल जो है वो किस में अधिकतम हो जाएगी आपकी, तो आप लोगों को पता होगा करे तो आप लोग जो है पाँच से दस सेकंड में बता दिया करें। प्रकाश की चाल जो है वो वायु में अधिकतम हो जाएगी, ठीक है, ठोस द्रव और वायु, ठीक है, वायु में अधिक हो जाएगी। निम्न में किसकी बीमा, और जो कल बोल रहे थे कि गलत पढ़ाते हैं, तो जो एक आध क्वेश्चन गलत हो जाता है उसको हम लोग जो है बाद में आपका सही करा देते हैं। आप लोग ग्रुप में तो जुड़े हुए हैं, तो वैसे चांस बहुत कम होते हैं, कभी कभी एक आध क्वेश्चन गलत हो जाता है। निम्न में किसकी बीमा M L two T minus two के बराबर नहीं है? तो M L two T minus two के बराबर दाब की बीमा नहीं हो जाएगी। बाकी की ये सभी बीमा हम आपको याद करवाए हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। सी आर डबल टू मतलब सी आर प्लस प्लस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा? तो क्रोमियम इसका एटॉमिक नंबर चौबीस होता है ना, तो हमने आपको क्या बताया था, चौबीस और जो उनतीस दो होते हैं क्रोमियम और कॉपर, ये जो है आपके किसको फॉलो नहीं करते हैं, तो आप बाबू के नियम को फॉलो नहीं करते हैं, इसलिए इनका जो एटॉमिक नंबर हो जाएगा, पहले यहाँ पे देख लेंगे आप लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका कितना हो जाएगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one, ठीक है। वैसे फोर एस टू होता है तभी तो हम बोलते हैं कि ये जो है क्रोमियम और कॉपर जो है उसको फॉलो नहीं करते हैं। किसको फॉलो नहीं करते हैं, तो आपके जो है आप बाबू के नियम को, ठीक है। और थ्री डी यहाँ पे कितना भर जाएगा, तो दो दो चार और छः दस, दस और आठ अठारह, एक उन्नीस और आपके चार, ठीक है, थ्री डी फोर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है।
तो अब यहाँ पे आप लोग देख लेंगे, अब इसमें टू प्लस कर दिया है, मतलब दो यहाँ पे घटाने पड़ेंगे ना आपको, दो इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ेंगे। तो एक यहाँ से निकाल दो, पहले एस से निकलता है और एक यहाँ से निकाल दो, ठीक है, डी से। तो यहाँ पे थ्री डी फोर की जगह क्या हो जाएगा, थ्री डी थ्री हो जाएगा, ठीक है। और फोर एस वन की जगह क्या हो जाएगा, फोर एस जीरो। तो फोर एस जीरो और थ्री डी थ्री यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा, फोर एस जीरो और थ्री डी थ्री। कोई ऑप्शन है नहीं है, फोर एस जीरो और थ्री डी थ्री आपका जो है सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। फोर एस इसका जो है आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप लोगों ने किया था ना अभी, दो दो चार और छः दस आठ अठारह एक उन्नीस और पाँच चौबीस होता है, ठीक है, उन्नीस और पाँच चौबीस होता है। एक बार दोबारा देख लेंगे, वहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया था, ठीक है। एक बार दोबारा देख लेंगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one और एक आपका अब कितना बचा आप लोग देखिए यहाँ पे, इसका चौबीस होता है ना, ये तो आपको भी पता होगा, चौबीस एटॉमिक नंबर होता है तो चौबीस ही हमें इलेक्ट्रॉन भरने होंगे। अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दो दो चार छः दस और दो बारह छः अठारह एक उन्नीस और पाँच बचे, तो अब थ्री डी फाइव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पहले हम फोर भर दिए थे तो वहाँ पे मिस्टेक हो गई थी। तो अब आप लोग दो निकालने हैं यहाँ पे, क्योंकि आप देख रहे हैं ना यहाँ पे थ्री क्रोमियम टू प्लस प्लस, मतलब दो इलेक्ट्रॉन आपको निकालने हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाएगा क्योंकि पहले एस से निकलता है और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाएगा, मतलब क्या बचेगा four S zero, four S one में से अगर एक घटाएंगे तो जीरो बच जाएगा, और थ्री डी फाइव में से एक घटाएंगे तो थ्री डी फोर बच जाएगा, ठीक है। फोर एस जीरो और थ्री डी फोर आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो फोर एस जीरो और थ्री डी फोर, कोई ऑप्शन ही नहीं है यहाँ पे, तो आप लोग एक ऑप्शन लिख लेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका ये हो जाएगा फोर एस जीरो और थ्री डी फोर। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन जो हम यहाँ पे करा रहे हैं, अब वो वैसे ही क्वेश्चन सब आपके पूछे जाते हैं, तो इसमें हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, तब भी हम जो है आपको बता देते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है। कच्चे फलों को पकाने में प्राकृतिक रूप से कौन सी गैस उपयोग की जाती है, कच्चे जो है फलों को पकाने के लिए, तो यहाँ पे फॉर्मूला दे दिया है आपको, फॉर्मूले से आप लोग बताएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, प्राकृतिक गैस में सबसे अधिक कौन सी गैस होती है? प्राकृतिक गैस में सबसे अधिक आपकी कौन सी गैस होती है? तो प्राकृतिक गैस में यहाँ पे सबसे अधिक गैस की बात की गई है, तो आपकी कौन सी हो जाएगी, आप लोगों को ये कमेंट करके बताना है, ठीक है। प्राकृतिक गैस में सबसे अधिक गैस कौन सी होती है? हमारी अगर जो लास्ट तक क्लास लिए हैं, मतलब सभी क्लास आप लोग देखे हैं तो आप लोगों को इन सब का आंसर पता होगा। जो नहीं देखा है तो वो लोग कमेंट नहीं कर पाएंगे, लेकिन हमने ये सब कुछ पढ़ाया आपको। अब डेली हर एक क्लास में हम दो आपको क्वेश्चन जो है वो एस डब्ल्यू के लिए दिया करेंगे, मतलब होमवर्क आपका रहेगा दो क्वेश्चन, जिसमें से एक क्वेश्चन आपका ये है तेरह नंबर, ठीक है, और दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना होगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, वायुमंडल में सबसे अधिक कौन सी गैस पाई जाती है? तो वायुमंडल में आपकी सबसे अधिक नाइट्रोजन गैस हो जाएगी, ठीक है, नाइट्रोजन गैस हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, यूरिया का सूत्र क्या है? तो यूरिया का सूत्र आपको पता होगा N H two C O N H two होता है ना, तो दो एन एच टू इसी में आ रहे हैं, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? तो द्विनाम पद्धति के आपके जनक कौन हो जाएंगे? आपके हो जाएंगे लीनियस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, तीन जगतीय वर्गीकरण किसने दिया था? तो तीन जगतीय वर्गीकरण आपका हैकल ने दिया था। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक जंतु जगत है, एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक जंतु जगत है। आपके दो क्वेश्चन हो गए तेरह और अठारह, ठीक है, तेरह और अठारह क्वेश्चन के सभी लोगों के कमेंट सेक्शन में आंसर आने चाहिए, ठीक है, चाहे आपको आता हो या नहीं आता हो, वैसे आना चाहिए और आप लोग इनका आंसर देंगे, ठीक है। चलिए, एक कोश की प्रोकैरियोटिक जंतु जगत कौन सा है? तो एक कोश की प्रोकैरियोटिक जंतु जगत आपका क्या हो जाएगा? मोनेरा हो जाएगा, ठीक है। ये तो हमने अभी आपको होमवर्क में दे दिया, चलो इसको हटा लो तो उन्नीस नंबर कर लो, ठीक है, उन्नीस नंबर आपको होमवर्क में दे दे रहे हैं, तेरह और उन्नीस, ठीक है, तेरह और उन्नीस, उसका ध्यान भूल गए थे अभी तुरंत, तो अब उन्नीस नंबर का आपको जवाब देना है। बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक विषमपोषी जगत कौन सा है? ठीक है, बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक विषमपोषी जगत कौन सा है? अगला क्वेश्चन देख लेंगे, अमीबा में गमन होता है, अमीबा में गमन किसके द्वारा होता है? तो कूटपाद द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, सॉल एवं जेल मत किसने दिया था? तो ये आपका किसने दिया था? मास्ट एवं पेंटिंग ने दिया था। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, कवक विज्ञान के जनक कहे जाते हैं, कवक विज्ञान के जनक कौन है? तो पी ए माइकेली, ठीक है, पी ए माइकेली, ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देख लेंगे, रक्त समूह के जनक किसको कहते हैं हम लोग? रक्त समूह के जनक मतलब ब्लड ग्रुप के कार्ल लैंडस्टीनर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, हार्मोन शब्द दिया, हार्मोन शब्द आपका किसने दिया था? ये आपका आंसर क्या हो जाएगा? स्टार्लिंग, ठीक है, स्टार्लिंग ने हार्मोन शब्द दिया था। जाति शब्द किसने दिया? तो जॉन रे ने दिया था। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, लीचिंग किस संस्तर में होती है? जो निक्षालन होता है आपका वो किस संस्तर में होता है? निक्षालन की क्रिया आपकी किस संस्तर में होती है? तो ये आपका क्या हो जाएगा? ए संस्तर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, मूलक पदार्थ पाए जाते हैं, मूलक पदार्थ किस संस्तर में पाए जाते हैं? तो आपके किस संस्तर में पाए जाते हैं? ए को हम लोग क्या बोलते हैं? खनिज संस्तर भी बोलते हैं, ठीक है। ए संस्तर को अगर आप लोग लिखना चाहें तो खनिज संस्तर भी इसको बोलते हैं। और ओ संस्तर को हम लोग क्या बोलते हैं? कार्बनिक संस्तर, ठीक है। कार्बनिक संस्तर किसको बोलते हैं? ओ संस्तर को बोलते हैं। और जो मूलक पदार्थ होते हैं वो सी संस्तर में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, पेडोलॉजी के पिता कौन है? तो पेडोलॉजी आप लोगों को पता होगा ना, सॉइल साइंस की दो ब्रांचेस होती हैं, एक पेडोलॉजी और एक एडेपोलॉजी, ठीक है। तो जो पेडोलॉजी के पिता हैं, मतलब जो सॉइल साइंस के पिता हैं, वो ही दोनों के पिता होंगे, पेडोलॉजी के भी और एडेफोलॉजी के। तो सीधा सीधा आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है सॉइल साइंस के फादर कौन है, तो आप लोग क्या बताते हैं? डोकुचेव, ठीक है। और अब इनकी ब्रांच के फादर पूछ लिए तो वो भी आपके डोकुचेव भी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, इनमें सोलम क्या है? सोलम यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो आप लोगों को पता है ना, दो टर्म होते हैं, एक सोलम होता है, एक रिगोलिथ होता है। तो सोलम आपका क्या हो जाएगा? जिसमें ए प्लस बी हो, ठीक है, वो सोलम हो जाता है। और जिसमें A plus B plus C हो वो रिगोलिथ हो जाता है, ठीक है। तो इसमें सोलम आपका क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन सही हो जाएगा, O plus A plus B. अगला क्वेश्चन देख लेंगे और आज का लास्ट क्वेश्चन है ये। और एडेफोलॉजी किस भाषा का शब्द है? तो एडेफोलॉजी आपका किस भाषा का शब्द हो जाएगा? ग्रीक भाषा का शब्द हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप लोग ज़्यादा इधर उधर नहीं भटकेंगे, क्या करेंगे, जो आप लोगों को हम बता नहीं रहे हैं, करा जो करवा रहे हैं हम, जितना आपको करवाया जा रहा है, मतलब आपको सप्ताह में चार दिन जो है वो बीस मिनट की ज़्यादा से ज़्यादा क्लास होती है आपकी, आज भी बीस ही मिनट की हो पाई है। तो यहाँ पे जो है चार दिन तो हम लोग आपको बीस मिनट के लिए बुलाते हैं, बाकी क्या जो पूरा दिन होता है उसको आप लोग रिवीजन में देंगे, ठीक है। पूरा दिन जो होता है वो रिवीजन पे देंगे। आप लोग बात अगर कुछ भी मानते हैं तो हमारी बात मान करके देखिए, आप लोग अब जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना ही अच्छा आप लोग स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। अब आप लोग ज़्यादा इधर उधर नहीं भटकें और जितना आपने पढ़ लिया है उसी को बार बार अब आप लोग रिवीजन करें, कुछ भी नया पढ़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर आप लोग अब नया कुछ पढ़ेंगे तो जो है आपका जो पुराना है वो उसमें मिक्स होने लगेगा, ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाएगा फिर। इसलिए अब आपके टाइम जो है वो बहुत कम है, तो आप लोग जो है क्या करेंगे, अब नया पढ़ना बंद कर दीजिए। और जितना आपको Model Paper वगैरह मिलें, कहीं से भी Model Paper मिलें तो Model Paper उनको आप लोग लगाइए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। अब नया पढ़ना कम करिए, जितना आप लोगों को Model Paper मिले वो सब लगाइए। कम से कम 120 क्वेश्चन हर एक Model Paper में आपके सही होने चाहिए, ठीक है। तो हम लोग जो है यहाँ पे आप लोगों के लिए ये एक दो Model Paper सप्ताह में कराते हैं, एक मंगलवार को आपका होता है, मतलब ट्यूसडे को होता है, और दूसरा आपका सैटरडे को होता है, ठीक है। सैटरडे मतलब शनिवार को कराया जाता है। और इसका टाइम क्या रहता है, तो नौ से बारह दिन में टाइम रहता है, मतलब मॉर्निंग में नौ से और आफ्टरनून में बारह तक, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे आ सकते हैं और चार दिन हमारी इस क्लास को ज्वाइन करके और इसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं उनको कर सकते हैं। इसका पीडीएफ आप लोग को कहाँ मिलेगा, तो हमारे UPCATET BHU by the knowledge plaza करके एक टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग इसका पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। और इसका जो है नौ बजे से आप लोग, मतलब नौ बजे नहीं, आठ पैंतालीस से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। आठ पैंतालीस से डाउनलोड कर लेना नौ बजे तक, ठीक है। तो आठ पैंतालीस से नौ बजे तक आप लोग डाउनलोड कर लेना इसको, और उसके बाद आप लोग क्विज में पहुंच जाना, ठीक है। क्विज आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी आप लोग जब UPCATET का पेपर देने जाएंगे, ठीक है। और क्विज में आप लोग आपस में बात ना किया करें, केवल आप लोग क्वेश्चन पे ध्यान दिया करें वहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन आप लोग बहुत ही अच्छे ढंग से देख करके जवाब दिया करें, ऐसा लगे कि आप लोग UPCATET का पेपर दे रहे हैं, ऐसे इतनी शांति होनी चाहिए क्विज में, ठीक है। तो चलिए अब आपको मिलते हैं कल, तब तक के लिए और भी कोई डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। आपका लास्ट तक जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये सुपर ट्वेंटी बैच तो सभी लोग किए ही हैं, जो लोग चैनल पर पहली बार आए थे वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें वीडियो अगर अच्छी लगी हो, और क्लास को जो है शेयर कर दें अपने दोस्तों तक। तो चलिए मिलते हैं आपको कल, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।